दोस्तों 90 परसेंट से ज़्यादा नया ट्रेडर यही गलती करता है कि ये नीचे आपको ओआई दिखा रहा है, इस तरफ आपको कॉल के ओआई दिखा रहा है और दूसरी तरफ आपको पुट के ओआई दिखा रहा है। अब नया ट्रेडर गलती ये करता है कि ये जो कॉल के ओआई दिखा रहा है इसके हिसाब से वो एंट्री ले लेता है। अगर कॉल के ओआई यहाँ पे ज़्यादा बता रहा है तब वो सोचता है कि मार्केट अभी ऊपर जाने वाला है और वो कॉल में एंट्री ले लेता है। एंट्री ले लेता है लेकिन उसके बाद में उसको लॉस होने लगता है, क्योंकि मार्केट हमेशा इसका उल्टा चलता है। जब भी आपको पुट के ओआई अगर ज़्यादा बता रहा है इसका मतलब ये होता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, और अगर कॉल के ओआई यहाँ पे ज़्यादा बता रहा है इसका मतलब मार्केट नीचे जाने वाला होता है। लेकिन उसको नहीं पता होता, उसकी वजह से गलती हो जाती है और वो अपना यहाँ पे लॉस कर लेता है। अगर ये गलती आप भी पहले करते थे तब आपको ये गलती नहीं करना है। और इस कंप्लीट वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप option chain को देख के अपना कॉल या पुट को ले सकते हैं, यानी मार्केट की जो दिशा होती है, मार्केट की जो डायरेक्शन होती है, उसको आप पहले से पता कर सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pickstox trading के अंदर। आज के इस वीडियो के अंदर हम यही सीखने वाले हैं कि हम option chain को देख के किस तरीके से कॉल और पुट में एंट्री ले सकते हैं और अपना प्रॉफिट कर सकते हैं। तो इस कंप्लीट वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत ही आसान भाषा के अंदर समझाने वाला हूं। अगर आप नए ट्रेडर हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों अगर आप option trading करते हो, इंट्राडे करते हो, लेकिन अभी तक भी आपका प्रॉफिट नहीं बन पा रहा है तो आप हमारे इस फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में जरूर ज्वाइन हो सकते हो, जिसके अंदर मैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे ट्रेड देता रहता हूँ, जिससे हमारे मेंबर यहाँ पे प्रॉफिट बुक करते हैं। आज सुबह के एग्जाम्पल की यहाँ पे बात करूँ तो हमने बयालीस नौ सौ का सीई लिया था, ये हमने तीन सौ रुपये पे लिया था और इसका यहाँ पे हाई गया था ये चार सौ पाँच, ठीक है, यानी कि इसके अंदर हमने सौ पॉइंट से भी ज़्यादा कवर करे थे, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे डेली की ट्रेड मैं देता रहता हूँ, साथ ही जो लाइव मार्केट का एनालिसिस होता है वो मैं करके हमारे यहाँ पे ट्रेड्स को बताता रहता हूँ, जिससे वो एंट्री लेते हैं और वो अपना प्रॉफिट भी बुक करते हैं, ठीक है। उसके बाद में एक और एंट्री यहाँ पे बताऊँ तो इस तरीके से हमने एक और जैकपॉट लिया था, ये हमारा 200 प्लस पॉइंट का जैकपॉट था, आप यहाँ पे देख सकते हो इतना टारगेट था और उसके बाद में ये भी टारगेट यहाँ पे डन हो गया इजीली, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें सारे टारगेट डन होते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिख रहा होगा, उस लिंक से आप इसमें ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और हम समझते हैं कि हम option chain को देख के कॉल या पुट में एंट्री किस तरीके से ले सकते हैं, ठीक है। और साथ ही हम ये भी देखते हैं कि आपको कौन सी गलती यहाँ पे नहीं करनी है। देखो option chain को ओपन करने के लिए सिंपली क्या होता है कि अगर आप नए ट्रेडर हो तो आपको यहाँ पे एनएसई की जो वेबसाइट है वहाँ पे आ जाना है, ठीक है। ये गूगल वाला मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आपको गूगल में आना है, सर्च करना है एनएसई, ठीक है, option chain एनएसई। तो ये आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट होगी एनएसई की, इसके ऊपर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे option chain आपको दिख जाएगी। अब option chain खुलने के बाद में कुछ इस तरीके से आपको दिखेगी, ठीक है। अगर आप लेफ्ट साइड में देखोगे तो यहाँ पे आपको कॉल के डेटा बताए जाते हैं और राइट तरफ देखोगे तब आपको ये पुट के डेटा बताते हैं, ठीक है। बीच में आपको स्ट्राइक प्राइस बताती है। ये स्ट्राइक प्राइस होती है जैसे कोई फॉर एग्जांपल मार्केट अभी चालीस हज़ार चल रहा है तो चालीस हज़ार एक सौ, दो सौ, ठीक है, ये हमारे कॉन्टैक्ट होते हैं, तो ये हमारी स्ट्राइक प्राइस हो जाती है, ठीक है। अब इसमें बहुत सारी डेटा होती है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है और बहुत सारी चीज़ें होती है, वो इस वीडियो के अंदर हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, किस तरीके से मार्केट काम करता है, किस तरीके से आपको एंट्री लेनी है, इस वीडियो के अंदर हम समझने वाले हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि यहाँ पे ये जो आपको बता रहा है ये हमारा है ओआई, ठीक है, इसको बोलते हैं ओआई। ओआई का मतलब होता है ओपन इंटरेस्ट। देखो होता क्या है कि जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है उसके बीच में एक बायर होता है, एक सेलर होता है, ठीक है। जैसे कोई कॉन्ट्रैक्ट है तो उसको सेलर क्या करेगा, सेल करेगा, तो सेलर सेल करेगा तो कोई खरीदने वाला होगा तो वो हमारा बायर होगा, ठीक है। यानी कि जो एक बायर और एक सेलर के बीच में होता है उस कॉन्ट्रैक्ट को यहाँ पे बोला जाता है ओपन इंटरेस्ट, ठीक है। यानी ये जो हमारा स्ट्राइक प्राइस है ये आपको दिख रहा है, ये हमारा स्ट्राइक प्राइस हो गया। इस स्ट्राइक प्राइस पे पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस पे एक एक स्ट्राइक प्राइस पे अलग अलग हमारे यहाँ पे ओआई ओपन इंटरेस्ट बने होंगे, ठीक है। जैसे जैसे स्ट्राइक प्राइस आप यहाँ पे देखोगे, ठीक है, यहाँ पे आपको देख, देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, थोड़ा सा अलग कलर में दिख रहा है, इसको बोलते हैं आईटीएम के डेटा, और यहाँ पे आपको जो व्हाइट कलर में दिख रहा है इसको बोलते हैं ओटीएम के डेटा, ठीक है। उसी तरीके से आप पुट में भी देख सकते हो, ठीक है। आईटीएम, ओटीएम, एटीएम ये क्या होता है मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपको नहीं पता है तो उसको भी आप जाके देख सकते हो, ठीक है। किस तरीके से काम करते हैं इन द मनी के कॉन्टैक्ट, किस तरीके से ओटीएम काम करते हैं, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। अब ये जो हमारा ओआई होता है ओपन इंटरेस्ट, इसका यूज कहाँ करना है? देखो ओआई का हमारा यूज होता है मार्केट की दिशा को पता लगाने में, ठीक है। मैंने आपको बताया है वीडियो को शुरू के अंदर कि आपको क्या करना है। ये जो ओआई होता है ये उसका हमेशा उल्टा करना होता है। अब नए ट्रेडर तो गलती कर देता है, लेकिन आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको यहाँ पे जाके देखना है, ये जो नीचे आपको यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है, ये टोटल हमारे ओआई है लगभग यहाँ पे पंद्रह लाख। यहाँ पे आप देखोगे तो ये हमारे पुट के ओआई है लगभग यहाँ पे पंद्रह लाख, ठीक है। ये किसके है? ये हमारे ये हमारे किसके हैं? कॉल और पुट के ओआई हैं। और ये हमारे ओआई बताते हैं कि मार्केट की दिशा जो है किस तरीके से काम करने वाली है। अगर ये दोनों लगभग बराबर है या फिर थोड़ा बहुत फर्क है, तब यहाँ पे लगभग मार्केट साइडवेज रहने वाला है, उसके अंदर कोई खास मूवमेंट नहीं मिलने वाला है। अगर ये इस तरीके से हो जाता है जिसमें कि आपको कॉल के डेटा ज़्यादा होते हैं पुट के कंपेयर में, ठीक है, अगर ये कॉल के डेटा ज़्यादा होते हैं तब मार्केट का जो व्यू है, जो सेंटीमेंट है, वो यहाँ पे बीरिश बन जाता है। लेकिन अगर पुट के ज़्यादा हो जाते हैं कॉल से, तब आपका जो व्यू है, जो सेंटीमेंट है मार्केट का, वो यहाँ पे बुलिश बन जाता है, ठीक है। बीच में मैंने बता दिया कि ये स्ट्राइक प्राइस होती है और ये स्ट्राइक प्राइस आपको अलग अलग हिसाब से, ठीक है, जैसे मैं एग्जाम्पल की यहाँ पे बात करूँ तो ये हम एग्जाम्पल लेते हैं, ये हमारा तैंतालीस हज़ार तीन सौ का, ठीक है, ये हमारा तैंतालीस हज़ार तीन सौ का, तो उसके एग्जाम्पल से हम समझते हैं, ठीक है। तो तैंतालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर मैं यहाँ पे देखूँ तो सबसे पहले मेरे को ओआई जो है ये मेरे को लगभग अठानवे हज़ार तीन सौ सैंतीस लगभग बता रहा है, ठीक है। ये हमारा हो गया इस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर, ठीक है। अलग अलग स्ट्राइक प्राइस पे अलग अलग ओआई होते हैं। ये ओआई का जो यूज है वो मार्केट की दिशा को पता लगाने में करते हैं। मैंने बता दिया कि अगर ओआई लगभग दोनों के बराबर है कॉल पुट के, तब आपको क्या करना है कि लगभग वहाँ पे मार्केट साइडवेज रहने वाला है, उसके अंदर कोई खास मूवमेंट नहीं मिलने वाला है। अगर आप प्राइस एक्शन का यूज करते हो तब आपको पता होगा कि जैसे अपना सेटअप होता है तो उसके अंदर वहाँ पे मार्केट जो है कंसोलिडेशन में चला जाता है, ठीक है। तो उस कंसोलिडेशन में बचने के लिए आपको, अगर आप नए ट्रेडर हो तो उसमें आपको एंट्री नहीं लेनी चाहिए, सबसे पहली बात। दूसरी जो चीज़ आती है वो यहाँ पे चेंज इन ओआई होती है, ठीक है। अब देखो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम भी ओआई करता है, क्योंकि ओआई हमको ये बताता है कि जैसे एग्जाम्पल के लिए हम बात करते हैं कि तेईस हज़ार तीन सौ के ऊपर यहाँ पे देखोगे तो ये हमारा क्या था, ओ आई था, ठीक है। अब यहाँ पे इस तरीके से चेंज आया है, यानी कि ये जो ओ आई है इसके अंदर कमी हुई है। जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये हमारा ओ आई जो होता है कॉल का, ये हमारा करता है रेजिस्टेंस का काम, और ये हमारा पुट का जो ओ आई होता है ये हमारा सपोर्ट का काम करता है। जैसे ही मार्केट कोई ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और अगर ये वीक हो रहा है, ठीक है, कॉल का ओ आई वीक हो रहा है, इसका मतलब ये है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, वो रेजिस्टेंस यहाँ पे वीक हो रहा है। अगर ये वीक हो रहा है सपोर्ट, इसका मतलब मार्केट जो है ब्रेकडाउन देने वाला है, नीचे जाने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ तो हो गई हमारी जो ओ आई है उसको यहाँ पे मैंने समझा दिया है कि ओ आई किस तरीके से काम करता है। अब देखो ये चेंज इन ओ आई क्या होता है, चेंज इसके अंदर जितना चेंज होगा वो उसमें कमी भी आ सकती है, उसमें वो ओ आई यहाँ पे बढ़ भी सकता है। उसके बाद में हमारी वॉल्यूम आती है, जो अभी आपको समझने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। उसके बाद में हमारी होती है एल टी पी, ठीक है। ये एल टी पी क्या होती है, ये हमारी लेटेस्ट ट्रेड प्राइस होती है, जो मार्केट का करंट भाव चल रहा होता है, जैसे कोई प्रीमियम जिसको बोलते हैं हम, वो यहाँ पे आपको शो करता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये आपको तैंतालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर आपको एक सौ चार पॉइंट पैंतीस बता रहा है, ठीक है। और ये आपको उसके जो नेक्स्ट कॉलम है उसमें आपको चेंज बता रहा है। चेंज किसके कंपेयर में है, चेंज ये है कि जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट ये खुला था, जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट बना था, उसके कंपेयर में आज तक इसमें कितना चेंज है। तो आपको यहाँ पे क्या क्या याद रखना है, आपको सबसे पहला या जो चीज़ है वो यहाँ पे रखना है ओ आई, ठीक है। ये हमारा ओपन इंटरेस्ट आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो आपको एंट्री लेने में मदद करेगा। जैसे ही कोई एग्जांपल के लिए हम बात करते हैं कि अगर आप कोई प्राइस एक्शन सेटअप का यूज़ करते हो, अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कोई ट्रेंड लाइन बन रही है और वहाँ पे वो ट्रेंड लाइन यहाँ पे ब्रेकआउट कर सकती है, ठीक है। अगर वो ब्रेकआउट कर सकती है वो कब करेगी, ठीक है। अगर वो ब्रेकआउट करती है तब यहाँ पे क्या होना चाहिए कि ये जो कॉल के ओ आई हैं ये यहाँ पे कम होने चाहिए और ये हमारे पुट के ओ आई बढ़ने चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है और प्राइस एक्शन में भी ऐसा हो रहा है तब आपकी जो एक्यूरेसी होगी, जो आपको रिजल्ट मिलेगा वो आप खुद देखना, आपको हंड्रेड परसेंट वहाँ पे रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप जो है यहाँ पे option chain और प्राइस एक्शन दोनों का यूज करके अगर आप एंट्री लेते हो तो जो आपकी एक्यूरेसी होती है वो यहाँ पे काफ़ी लेवल तक इंप्रूव हो जाती है। जो बड़े बड़े प्रोफेशनल ट्रेडर होते हैं वो क्या करते हैं, इसी option chain को देख के अपना एंट्री लेते हैं, क्योंकि उनको पता रहता है कि किस तरीके से मार्केट के अंदर मूवमेंट आने वाला है और किस तरीके से लोग यहाँ पे कॉल बाय कर रहे हैं, कॉल सेल कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे किस तरीके से काम होता है। ये आपको जो ओ यहाँ पे बता रहा है, इसके नीचे ये जो हमारे ओ होते हैं, अब लोग इसको क्या करते हैं कि इसको समझते हैं कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉल की बाइंग हो रही है, नीचे आपको दिखा रहा है, ठीक है, ये हमारी कॉल की, ये हमारी पुट की बाइंग हो रही है, इसको ऐसे समझने लगते हैं। लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं होता है, ये हमारी कॉल की राइटिंग होती है, ठीक है, इसको बोलते हैं कॉल राइटिंग। और दूसरी तरफ आप देखोगे तो ये हमारी होती है put writing. Call writing, put writing क्या होती है, बहुत डीप में होता है ये सब चीज़ें, लेकिन मैं आपको थोड़ा बेसिक समझा देता हूँ कि किस तरीके से होता है। कॉल राइटिंग, पुट राइटिंग तब होती है, ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट आपके पास में पड़ा है तो ऑप्शन सेलर को ऐसा लगता है, ठीक है, आपको हमेशा ऑप्शन सेलर को फॉलो करना होता है, क्योंकि ऑप्शन सेलर जो होता है वो डेढ़ से दो लाख रुपए लगा के मार्केट के अंदर आता है एक कॉन्ट्रैक्ट को बाय करने के लिए। तो आपको भी पता होगा कि डेढ़ दो लाख रुपए अगर कोई बंदा लगा के आ रहा है तो ऑप्शन बायर क्या करता है, दस पंद्रह हज़ार रुपये में एक कॉन्ट्रैक्ट खरीदता है, लेकिन उसके लिए वो डेढ़ से दो लाख रुपए दे रहा है। तो आपको हमेशा ऑप्शन सेलर को फॉलो करना होता है। अगर ऑप्शन सेलर का व्यू जो है मार्केट के अंदर बेरिश है, तब आपको यहाँ पे खुद पता चल जाएगा कि मार्केट जो है यहाँ पे नीचे जाने वाला है, ठीक है। तो आपको हमेशा ऑप्शन सेलर को फॉलो करना होता है, ठीक है। तो कॉल राइटिंग पुट राइटिंग क्या होती है, जैसे कोई ऑप्शन सेलर को लगता है कि यहाँ पे मेरे को कॉल या पुट को सेल करना होता है, तो वो यहाँ पे क्या करता है कि उसको सेल करता है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पे सेल करता है तो वो यहाँ पे बताता है, अगर वो कॉल को सेल कर रहा है तो यहाँ पे बताएगा वो कॉल का राइटिंग, ठीक है। अब नए ट्रेडर यहाँ पे गलती कर लेता है कि यहाँ पे वो समझता है कि यहाँ पे कॉल के सबसे ज़्यादा बाइंग हो रही है और वो कॉल बाय कर लेता है, जबकि यहाँ पे उल्टा हो जाता है। अगर कॉल की राइटिंग सबसे ज़्यादा हो रही है, इसका मतलब मार्केट नीचे जाने वाला है, मार्केट का जो मूवमेंट है, जो ट्रेंड है, वो डाउन ट्रेंड यहाँ पे बनने वाला है। अगर उसका उल्टा हो रहा है, यानी पुट की राइटिंग ज़्यादा हो रही है कॉल के कंपेयर में, तब यहाँ पे आपको मार्केट का जो मूवमेंट है वो आपको ऊपर की तरफ मिलने वाला है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद में आपको यहाँ पे जो है बिड क्वांटिटी, आस्क क्वांटिटी, इनको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं होती है। ये हमारा मार्केट डिप के डेटा होती है, इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा हूँ, ठीक है। ये आपको कहीं भी option chain में एंट्री लेने में मदद नहीं करेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ वो ऑर्डर्स होते हैं जो आपने किसी भी प्राइस पे लगा के छोड़े हैं लेकिन अभी तक एग्जीक्यूट नहीं हुए हैं, ठीक है। ये हमारा बीच में स्ट्राइक प्राइस हो गया। दूसरी तरफ आप देखोगे तो उसी तरीके से पुट में भी आपको क्या बताते हैं, चेंज इन ओई बताते हैं, ठीक है। ये हमारा ओई हो गया, चेंज इन ओई हो गया, उसके बाद में हमारा एलटीपी हो गया। बस अगर इतनी चीज़ को आप देखना सीख गए, इतनी चीज़ को आप अगर समझ लेने लग गए, तब आपकी जो एंट्री होगी, अगर आपको थोड़ा बहुत भी प्राइस एक्शन आता है तो आपकी जो एक्यूरेसी होगी वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी और आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको मिलने वाला है, ठीक है। अब देखो, अगर आप नए ट्रेडर हो और आपको नहीं पता है कि चीज़ें किस तरीके से काम करती है या फिर जो I T M, O T M, A T M होता है उनमें किस तरीके से हमको एंट्री लेना चाहिए, तो आप अगर आप नए ट्रेडर हो तो आपको हमेशा I T M में काम करना चाहिए या फिर ए टी एम में काम करना चाहिए। बहुत दूर दूर के स्ट्राइक प्राइस होते हैं ओ टी एम के, उनको कभी भी बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन बायर के अंदर क्या होता है, ऑप्शन बाइंग हम करते हैं तो उसमें हमको ट्रेंड का पैसा मिलता है। अगर मार्केट कहीं भी बीच में अगर रुक जाता है तो जो ओ टी एम वाला होगा उसके अंदर बहुत ज़्यादा डिके होने लग जाएगी, जो प्रीमियम होगा वो बहुत जल्दी से कम होगा। इसलिए अगर आप नए ट्रेडर हो, आपके पास में थोड़ा सा अच्छा कैपिटल है, तो आप हमेशा I T M में काम करो या फिर आप ए टी एम में भी काम कर सकते हो, ठीक है। तो आज का ये वीडियो मेरा इसलिए था क्योंकि बहुत सारे ट्रेडर्स के मन में ये डाउट रहता है कि हम जो option chain को देख के एंट्री लेना हमको नहीं आता है, तो इस कंप्लीट वीडियो के अंदर मैंने समझा दिया है, एक एक चीज़ को मैंने यहाँ पे समझाया, ठीक है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे ओआई को चेक करना है। अगर ये ओआई यहाँ पे कॉल का ओआई ज़्यादा बता रहा है पुट के कंपेयर में, तब मार्केट नीचे जाने वाला है। अगर पुट का ओआई यहाँ पे ज़्यादा बता रहा है कॉल के कंपेयर में, तब मार्केट ऊपर जाने वाला है। लगभग बराबर है, इसका मतलब यहाँ पे साइडवेज रहने वाला है। तो वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट करके जरूर बताएं, और भी बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है उसको जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि उसके अंदर मैं डेली का एनालिसिस करके ट्रेडर्स को बताता रहता हूँ, जिससे वो एंट्री लेते हैं, ठीक है, जो लाइव मार्केट होता है उसमें।